अगला टॉपिक है रिचर्ड्स का संप्रेषण सिद्धांत। ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र का अगला टॉपिक है। आई ए रिचर्ड्स इनका पूरा नाम है और अठारह सौ तिरानवे ईस्वी से लेकर के उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी इनका समय है। इनका जन्म इंग्लैंड में हुआ था। इन्होंने हार्वर्ड विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र एवं मनोविज्ञान की शिक्षा ग्रहण की थी। हार्वर्ड में ही वे अंग्रेजी के प्रोफेसर रहे हैं और वहीं से उन्होंने डीलिट की उपाधि भी प्राप्त की थी। इनके ग्रंथ का नाम है प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी। ठीक है, क्या नाम था? Principle of literary, principle of literary criticism. इनके पुस्तक का नाम है प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म। इन्होंने मनोविज्ञान का आधार लेकर काव्य संबंधी दो सिद्धांत दिए थे। पहला है मूल सिद्धांत और दूसरा है संप्रेषण सिद्धांत। संप्रेषण सिद्धांत के महत्वपूर्ण तत्व इस प्रकार हैं। पहला पॉइंट है कि कवि या सर्जक की अनुभूतियों का भावक मतलब जो पाठक है द्वारा अनुभव किया जाना ही संप्रेषण है। दूसरा पॉइंट है एक ही अनुभूति को सबकी अनुभूति बना देना ही कवि कौशल है, अतः कला में प्रेषणीयता होनी अत्यावश्यक है। तीसरा पॉइंट है संप्रेषण दो बातों पर निर्भर करता है, कवि की वर्णन क्षमता और श्रोता मतलब पाठक की ग्रहण शक्ति पर। चौथा पॉइंट है यदि कलाकार अपनी रचना को प्रेषणीय बनाने का प्रयास करने लगेगा तो उसमें कृत्रिमता आ जाएगी। उसे सहज स्वाभाविक ढंग से अपना कार्य करना चाहिए, तभी अनुभूतियां अधिक संप्रेषणीय बन सकेंगी। पांचवा है विषय रोचक एवं रमणीय होगा तो संप्रेषण पूर्णतः से होगा। जब तक कवि स्वयं उन अनुभूतियों के साथ एक रस नहीं होता तब तक उसमें संप्रेषण की क्षमता भी नहीं आती है। छठवां है संप्रेषण के लिए कवि प्रतिभा स्वतः कार्य करती है। और सातवां है संप्रेषण का प्रमुख माध्यम भाषा है। भाषा में वाच्यार्थ मतलब सेंस, भाव मतलब फीलिंग, वाणीगत चेस्ट टोन और अभिप्राय इंटेंशन रहता है। विषय एवं परिस्थितियों से उनका अनुपात बदलता रहता है। विज्ञान में वाच्यार्थ को तो काव्य में भाव को अधिक महत्व स्वाभाविक मिलना स्वाभाविक है। आठवां पॉइंट है कि अर्थ और भाव के संबंध को स्पष्ट करने हेतु रिचर्ड्स ने तीन रूप स्वीकार किए हैं। कौन-कौन से हैं? पहला है जहां अर्थ भाव का बोधक हो, दूसरा जहां अर्थ भाव की अनुभूति का सूचक हो, तीसरा जहां प्रसंग विशेष के कारण अर्थ विभिन्न भावों का सूचक हो।
नौवां पॉइंट है इमोशन और एटीट्यूड में रिचर्ड्स वही संबंध बताते हैं जो संचारी भाव और स्थायी भाव में होता है। रिचर्ड्स भारतीय रस सिद्धांत से प्राप्त आनंद को महत्व नहीं देता है। ग्यारहवां, काव्य भाषा का जो विवेचन रिचर्ड्स ने किया वह महत्वपूर्ण है। और बारहवां है, रिचर्ड्स काव्य का मूल्यांकन रागात्मक आधार पर करता है। तो ये है दोस्तों रिचर्ड्स का सिद्धांत, और यहीं पे ये वीडियो समाप्त करते हैं। अगली वीडियो में ts eliot के काव्य सिद्धांत के साथ हाजिर होते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।